जनता करेगी फैसला, अब इंसाफ जनता के हाथ में। नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जो प्रारंभ में हमने आपको जो बैनर दिखाया, जो पोस्टर दिखाया, वो पोस्टर है Jaunpur के पूर्व सांसद धनंजय सिंह का। आपको बता दें कि Jaunpur के पूर्व सांसद धनंजय सिंह को बीते बुधवार को Jaunpur के एमपी एमएलए कोर्ट द्वारा उन्हें सात साल की सजा सुना दी गई, जिसमें धनंजय सिंह तथा उनके समर्थकों का ये कहना है कि ये राजनीति रंजिश है जिसका शिकार पूर्व सांसद धनंजय सिंह हुए हैं। अब Jaunpur के तमाम बड़े बड़े चौराहों पे ये पोस्टर लगाया जा रहा है कि अब इंसाफ जनता के हाथ में है तथा जनता अब फैसला करेगी। आपको बता दें कि ये पोस्टर लगाया जा रहा है तो इसका मतलब अब Jaunpur की राजनीति किसी तीसरी दिशा में मोड़ लेने वाली है। आपको बता दें कि ऐसा माना जा रहा है, सियासी गलियारों में ऐसी चर्चा तेज है कि या तो धनंजय सिंह इस फैसले पर स्टे लेकर चुनाव लड़ेंगे या उनकी पत्नी श्रीकला धनंजय सिंह, जो कि वर्तमान में Jaunpur की जिला पंचायत अध्यक्ष है, उनको चुनाव लड़वाएंगे पूर्व सांसद धनंजय सिंह। ऐसे में जब ये ऐसे बैनर लगाए जा रहे हैं कि जनता अब इंसाफ करेगी, तो इसका मतलब धीरे धीरे साफ होता दिखाई दे रहा है कि उनकी पत्नी या वो खुद चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। आपको बता दें कि धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला धनंजय सिंह को सियासी गलियारों में ऐसी चर्चा तेज है कि समाजवादी पार्टी उन्हें टिकट दे सकती है, लेकिन स्थानीय समाजवादी पार्टी नेता तथा कार्यकर्ताओं का ये दावा है कि पार्टी उन्हें टिकट नहीं देगी।
आपको बता दें कि इससे पहले
पहले श्रीकला धनंजय सिंह का एक ट्वीट काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने कहा था कि आपके नेता ने बड़ी सुचिता की राजनीति की है, कभी भी किसी दल अथवा नेता के लिए गलत शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया, कृपया आप भी संयम बनाएं, धैर्य से काम लें, आपके नेता को आपकी सहानुभूति की ज़रूरत है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बात पर अमल करेंगे। जब उनके द्वारा ये ट्वीट किया गया था तभी सियासी गलियारों में ऐसी चर्चा होने लगी थी कि इस बार के लोकसभा चुनाव में, यानी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भले ही पूर्व सांसद धनंजय सिंह को सात साल की सज़ा हो गई, मगर इस बार के लोकसभा चुनाव में उनकी अहम भूमिका होने वाली है, भले ही वो अंदर चले गए हैं। अब ये बैनर इस बात को जाहिर करता है तथा इसके बारे में आप क्या सोचते हैं Comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। सही और सटीक खबरों के लिए चैनल को subscribe करें, बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।